जय हिंद साथियों, आप सभी का एक बार फिर से छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में स्वागत है और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हुए हैं और साथ में एक युद्ध स्तर की तैयारी करते हुए अपने उद्देश्य के प्रति समर्पित है। और हमारा उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य है छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर निकालना। और बहुत सारे साथी जो हैं वो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल आंसर देते हैं जब मैं पढ़ाते पढ़ाते पूछ बैठता हूँ। तो साथियों, इसी प्रकार अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए और अपने पढ़ाई का स्तर बेहतर से और बेहतर बनाइए। मतलब कि जितना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था उसके सारे सिलेबस आप लोगों को इसमें कम कवर कराए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें आप लोगों को मिलेंगे नब्बे से सौ वीडियो, जिसमें जो है आपकी तैयारी बेहतर से और बेहतर हो जाएगी। तो इस प्रकार से अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए, ठीक है। तो आइए सबसे पहले एक शुभ विचार पे चर्चा होगी, देन उसके बाद हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। तो आइए देखें कि लेखक क्या कहता है। आप में कितनी भी प्रतिभा क्यों ना हो, प्रयास और अभ्यास के बिना सब व्यर्थ, सब जो है व्यर्थ है। मतलब साथियों, बात कुछ इस प्रकार से है, इस थॉट को रखने का, और हमारा थॉट हमेशा जो रखाता है वो हमारे उद्देश्य के प्रति होता है। मतलब हमारा उद्देश्य क्या है? छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर क्रैक करना। मतलब कि नौ सौ पचहत्तर पदों का जो आपका छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का पोस्ट आया है उसमें मेजरमेंट वाला पोर्शन कंप्लीट हो गया है और हमें क्या है अब प्रीलिम्स देना है। तो प्रीलिम्स में जो आपका पोर्शन है वो कवर कराया जा रहा है आपका Competition Community के माध्यम से। और याद रखिएगा, तो इसी से जो है सारे थॉट हमें रखने हैं। तो हमारा थॉट जो है इसमें क्यों जा रहा है, इस अर्थ पे क्यों जा रहा है, इसलिए जा रहा है साथियों कि जिस प्रकार आप लोगों ने इतने दिनों से बेहतर तरीके से पढ़ाई करते रही है, अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें, साथ में मैदान में जो है आप फिजिकल भी कर रहे हैं, तो याद रखिएगा साथियों इसी को ही बेहतर तरीके से रिवाइज करते रहना है। इस जो है आपका शुभ विचार का यही उद्देश्य है कि अभ्यास के बिना, प्रयास के बिना कोई चीज़ संभव नहीं होती है, सारी चीज़ें व्यर्थ रहती है। तो अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखिए जब तक कि एग्ज़ाम डेट नहीं आ जाता। क्लियर? तो आइए, मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। अब जो है हम हमारा सत्र प्रारंभ करते हैं। तो आज का सत्र जो है कुछ नया होगा, सामान्य अध्ययन पे आधारित है। जैसे पिछली कक्षाओं में, पिछली परीक्षा में सॉरी पूछा गया था आप लोगों से कि आपका नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता प्राप्तकर्ता कौन है, पहले विदेशी, ऐसे कुछ प्रश्न आया था ना। मैं <clears throat> सारा आपका क्वेश्चन पेपर जो है सब एनालिसिस हो गया है बेहतर तरीके से। उसमें जो है बहुत सारे वेरियस टाइप ऑफ क्वेश्चंस जो है पूछे गए थे, है ना। तो आपका आ, मतलब क्या कहना चाहिए, गुप्तचर संस्थाओं से प्रश्न पूछा गया था। तो ये सारी जो प्र, ये सारे जो प्रश्न का संकलन है उसे और थोड़ा सा लेवल बेहतर करते हुए इसे जो है आपको सत्र में प्रोवाइड कराया जाएगा। मतलब कि सामान्य अध्ययन से संबंधित जहाँ जहाँ से पोर्शन हमारे से छूट जाता है या हम पहले पढ़े हैं और याद नहीं आता, उन सब सारी चीज़ों को आप लोग को इसमें याद कराया जाएगा। क्लियर? और अगर याद होगा तो और बेहतर है, ठीक है। तो आइए अब हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं पहले प्रश्न से। कहाँ गए प्रश्न महोदय? ये रहे। देखो भाई, भारत की गुप्तचर संस्था का क्या नाम है? तो आपका भारत की गुप्तचर संस्थाओं से अगर प्रश्न पूछता है तो आइए देखें ऑप्शन क्या क्या बोलता है। इंटेलिजेंस ब्यूरो, ओके ठीक है, इंटेलिजेंट नहीं होगा ना, इंटेलिजेंस ब्यूरो होगा, ठीक। तो आपका उसके बाद है central bureau of investigation CBI, ठीक है। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग जो है आपका रॉ कहा जाता है जिसे, ठीक है, टाइगर मूवी देखे हो, रॉ एजेंट रहता है टाइगर, ठीक। तो ये सारी संस्थाएं जो है साथियों वो गुप्तचर संस्था है भारत की, तो ये सभी इसका आंसर होगा। क्या होगा इसका आंसर होगा। अब इसमें और क्या-क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आइए देखें। जैसे महोदय दिख रहे हैं यहाँ इंटेलिजेंट इंटेलिजेंस ब्यूरो, तो इंटेलिजेंस ब्यूरो का याद रखना है साथियों कि वर्तमान में ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है ना, वर्तमान में अभी आईबी चीफ चेंज हुए हैं जिनका नाम है तपन कुमार डेका। क्या नाम है? तपन कुमार डेका, ठीक है। नाम ऐसा नहीं लग रहा है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो केंद्र सरकार की ऐसी आपका मतलब मतलब संस्था है जो कि आपका आतंकवादी संस्थाएं जितनी भी रहती हैं उन लोगों का जो है ये डाटा जमा करके रखते हैं और उन लोग को पकड़ते हैं, सिर्फ जमा करके नहीं रखते हैं, ठीक है। तो अगर कहा जाए याद करने के उद्देश्य से अगर एक थॉट जोड़ा जाए तो ऐसा सुने होगा ना भाई कि ज़्यादा कोई परेशान करता है तो क्या बोलते हैं अपन उसको, तप दिया हमारे ऊपर, मतलब तप रहा है हमारे ऊपर। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं कि तपन कुमार डेका जो कि आईबी के चीफ हैं वो आतंकवादी के ऊपर तप देंगे, ठीक है। इस प्रकार से याद रख सकते हो। कोडिंग अपने से बनाना चाहिए, लेकिन जो है याद करने के तथ्य इस प्रकार याद कर सकते हैं, ठीक है। मैं कोडिंग के लिए हमेशा एक चीज़ बताना चाहूँगा कि कोडिंग वगैरह जैसी चीज़ पे मतलब ज़्यादा डिपेंड नहीं होना चाहिए, डिटेल्स ज़्यादा पढ़ना चाहिए, लेकिन हाँ फैक्ट्स हैं तो फैक्ट्स को कैसे याद रखें कम समय में अगर, तो याद रखिएगा तपन कुमार डेका जो किसके ऊपर तक तब दे सकते हैं, आतंकवादी के ऊपर। तो ये वैसी संस्था है जो कि आपका सारी आतंकवादी गति गतिविधि जो भी होने वाली, जैसे चाइना आपका चिकन नेक सुने होंगे सिक्किम के पास, ठीक है, गलवान घाटी सुना होगा आप लोगों ने, ठीक। तो वो सभी क्षेत्र में जो है इनकी नज़र रहती है और जो है ये आपका केंद्र सरकार को रिपोर्ट करते हैं, मतलब कि आपका उसी से संबंधित है, ठीक। आइए अगला क्या है भाई, सीबीआई। तो सीबीआई के चीफ कौन है, तो कौन है भाई, सुबोध कुमार जायसवाल जी हैं, ठीक है। छत्तीसगढ़ अंचल में जायसवाल जी लोग बहुत मिलते हैं भाई, सुबोध कुमार जायसवाल जी। अब ये क्या है भाई, सीबीआई, ये जितने भी भारत देश के अंदर इधर उधर करेंगे, मतलब कि आपका नीरव मोदी और ये वो दुनियादारी जितने भी, मतलब सारी, मतलब जितनी भी अगर भ्रष्टाचार से संबंधित क्या बोलते हैं गतिविधियां होंगी ना, उनका जो है ये क्या करेंगे, आपका हिसाब किताब, ठीक है। सीबीआई का नाम सुने होंगे, सीबीआई जो है अभी बहुत एक्टिव है ना, ठीक। आगे बढ़े, अगला है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ये इसको याद रख लेते हैं भाई, आओ याद रखिएगा, समंत गोयल, क्या नाम है? समंत गोयल, गोयल जी है, समंत गोयल, ठीक। क्या कौन है? समंत गोयल। अब इसमें और पूछ दिया प्रश्न कि आपका रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का जो है आपका आदर्श वाक्य क्या है, तो धर्मो रक्षित रक्षिता। क्या है? धर्मो रक्षित रक्षिता, मतलब कि आपका धर्मो रक्षित रक्षिता याद रखना है बस, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका central bureau of investigation CBI का क्या है? उद्यम, क्या है? उद्यम, निष्पक्षता और ईमानदारी, मतलब इन लोग बिल्कुल किसी प्रकार से कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते और हमेशा क्या है, जितने भी उद्यम है उसके साथ निष्पक्ष रूप से जो है आपका रहते हैं। और आपका ऐसे याद करने का तरीका बता रहा हूँ, आपका उद्यम, निष्पक्ष, निष्पक्ष, निष्पक्ष और आपका क्या है, ईमानदारी, ईमानदारी से ये कार्य करते हैं, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। उसके बाद क्या है, तपन कुमार डेका। तपन कुमार डेका किसके आपके चीफ हैं? तो आपका इंटेलिजेंस ब्यूरो के। तो इनका जो है आपका क्या होगा, इंटेलिजेंस ब्यूरो का आदर्श वाक्य आपका जागृतम अहर्निशम, ठीक है, अंदर से निकालना है जागृतम अहर्निशम, ठीक है। तो ये जो है आपका इसका आदर्श वाक्य है, ठीक है, जागृतम अहर्निशम। फिर उसके बाद है उद्यम, निष्पक्षता और आपका ईमानदारी। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का क्या है आपका समंत गोयल जी इसके मतलब अध्यक्ष मतलब चीफ है। और याद रखना है इसमें कि धर्मो रक्षिति रक्षिति और धर्मो रक्षित रक्षित रक्षिता, ठीक है, कभी कभी जबान नहीं फिसलता है भाई, क्षमा चाहूंगा, ठीक। आइए अगला प्रश्न में चले। अगला प्रश्न है हमारा समंत सॉरी शक समंत गोयल फिर से याद आ गए थे शाह को देख के, क्षमा चाहेंगे भाई, ठीक है, ये माइक का वायर फंसते रहता है कभी कभी, ठीक। शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग अंतिम मास होता है, राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम मास क्या होता है? तो यहाँ जो है आपका कंटेंट में थोड़ा मिस टाइपिंग है, ठीक है। तो देखो भाई ये याद होना चाहिए, शक संवत कब स्टार्ट हुआ? कनिष्क के समय में स्टार्ट हुआ। कनिष्क कौन था? कुषाण शासक। और कुषाण शासक था तो कौन सा कुषाण शासक? प्राचीन इतिहास पढ़े हैं ना, पढ़िएगा प्राचीन इतिहास में। दरअसल बात ऐसी है छात्रों, आओ प्राचीन भारत की ओर लेके जाओ। तो भारत में चौथी बौद्धि बौद्ध संगीति कराने वाला एक शासक था जिसका नाम था आपका कनिष्क। कुंडलवन में इसने जो है आपकी चौथी बौद्ध संगीति कराई थी, ठीक है। इसने जो है कुषाण शासक ने भारत का जो अभी राष्ट्रीय कैलेंडर है शक संवत के नाम से जाना जाता है। बोर्ड महोदय नाराज हो गए, क्षमा चाहूंगा भाई बोर्ड महोदय, ठीक है, कोई बात नहीं। तो जो शक संवत है ये आपके स्टार्ट किया था कौन? कनिष्क ने। किसने? कनिष्क ने।
कनिष्क ने स्टार्ट किया था, कब? 78 एडी में, ठीक है, 78 एडी में स्टार्ट किया था। लेकिन ये जो शक संवत है ना, इसका नाम होना था तो कुषाण संवत। बनाया तो कनिष्क था, कनिष्क कुषाण शासक था, लेकिन इसका नाम शक संवत क्यों हो गया? दरअसल इंडो ग्रीक हो गया, शक हो गया, फिर उसके आपका पहलव हो गए, फिर कुषाण, इन लोग सब बाहरी विदेशी आक्रमणकारी थे प्राचीन भारत के, ठीक है। प्राचीन भारत का पोर्शन पढ़ेंगे तो बेहतर तरीके से समझेंगे, लेकिन याद रखना है कि विदेशी आक्रमणकारी थे इंडो ग्रीक, शक और आपका पहलव और आपका कुषाण। तो शक लोग पहले से थे और कनिष्क के समय में भी शक लोग थे, लेकिन क्या किए शक लोग जो है इसका कैलेंडर को उठाए कनिष्क का। कनिष्क जो है अपना राज्याभिषेक करवा रहा था और 78 एडी में क्या कर दिया, ये क्या किया आपका शक मतलब आपका कुषाण कैलेंडर जारी किया और ये शक लोग जो है हमारा है करके इसे प्रतिपादित कर दिए। तो क्या होता है कि कई चीज़ ऐसी होती है इतिहास में जो है आपका उसको बना दिया जाता है। तो शकों के द्वारा प्रतिपादित किया गया है, इस प्रकार से शक संवत प्रारंभ हो गया और शक संवत इसका नाम पड़ गया, ठीक है। अब इसमें क्या पूछ रहा है कि प्रथम मास, अंतिम मास कौन सा होता है? तो अंतिम मास क्या होता है भाई? फागुन होता है। आओ देखो, देख लें, ठीक है। और पहला बोलता तो आपका चैत्र होता, याद रखना है इसको, याद नहीं है तो याद करो, ठीक है। हमारा राष्ट्रीय कैलेंडर याद नहीं है तो फिर क्या मतलब भाई, याद रखना अनिवार्य है। चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, कुंवर, कार्तिक, है ना। फिर उसके बाद अगहन, पौष, माघ, फागुन, ऐसे हमें याद होना चाहिए क्या हमारा राष्ट्रीय कैलेंडर भी, ठीक है। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल बोलेंगे तो फट से याद हो जाएगा, ठीक है। तो भारूपीय सभ्यता की ये पहचान है कि भारत और यूरोप सभ्यता मिल गई और हमें अंग्रेजी कैलेंडर याद हो गया, ठीक है। चलो ये बताओ कि ये जो अंग्रेजी वाला कैलेंडर है इसे कौन सा कैलेंडर कहते हैं, ठीक। आगे बढ़े, आइए। अगर बोल देता है इसमें आपका प्रथम मास कौन सा है तो आपका चैत्र हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, आइए। और इससे छत्तीसगढ़ वाले पोर्शन में बहुत प्रश्न पूछता है भाई, जैसे कि आपका पूछ दिया आषाढ़ माह में कौन सा पर्व होता है, तो गोंचा पर्व होता है, है ना। उसके बाद आपके क्या है, रथ यात्रा उसी समय रहता है, है ना। और आपका माटी तिहार मनाते हैं उसी समय। तो इस प्रकार से तथ्य ये कैलेंडर से याद होने चाहिए आप लोग को। प्रॉपर जो है अपना स्टडी करते रहिए एकदम अच्छी तरह से। आओ भाई प्रश्न क्रमांक तीन, भारत के राष्ट्रीय आनंद मठ गीत के रचयिता। आनंद मठ, इसमें कुछ गलती है भाई, है ना। ये जो आनंद मठ लिखाया है ना, ये आनंद मठ नहीं होगा, ठीक है, ये त्रुटिवश लिखा गया है। दरअसल राष्ट्रीय गीत जो है वो आनंद मठ से लिया गया है, है ना। तो यहाँ आनंद मठ लिखा गया होगा, मिस टाइपिंग क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हुआ होगा तो यहाँ नहीं होगा भाई, ठीक। तो आइए देखिए, भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन है? तो कौन है भाई भारत के राष्ट्रीय गीत? क्या है हमारा भारत का राष्ट्रीय गीत? वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम, याद है ना, तो याद रखना है, ठीक, याद होगा भी भाई आप लोग को। तो आइए देखें भारत का राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी।
कौन है आपके? बंकिम चंद्र चटर्जी, जो कि आनंद मठ से इसे लिया गया है। इसीलिए जो है आपका बंकिम चंद्र चटर्जी जो है बहुत पुराने आपके कुख्यात मतलब क्या है साहित्यकार रहे हैं, तो इसे याद रखना है। सरोजिनी नायडू को जानते हो जी? सरोजिनी नायडू को कौन नहीं जानता? भारत की कोकिला की संज्ञा दी थी महात्मा गांधी की। महात्मा गांधी की शिष्या रही हैं दो, ठीक है, जिनको जो है आपका भारत के स्वतंत्रता के दौरान जो है स्वतंत्रता संग्राम के दौरान या स्वतंत्रता जब प्राप्ति करने के लिए जब ये निकले, इनका उद्देश्य था, क्या उद्देश्य था कि आपका भारत को किसी भी प्रकार से स्वतंत्र बनाना है और यहाँ की लोगों की जो मानसिकता है उसको बेहतर से बेहतर बनाना है, ठीक है। तो आपका सरोजिनी नायडू जो है गांधी जी के साथ, और एक और है एनी बेसेंट, ठीक है, पहली कांग्रेस की अध्यक्षता रही, यही आपका महिला मतलब कहा जाएगा, महिला जो थी पहली भारतीय महिला जो कि आपकी कांग्रेस की अध्यक्षता की सरोजिनी नायडू। लेकिन अगर बोलेगा पहली महिला कौन है तो एनी बेसेंट लेते हैं, ठीक है आंसर। तो सरोजिनी नायडू याद रखना है, भारत की कोकिला, ठीक, उत्तर प्रदेश की पहली गवर्नर। उसके बाद है रविंद्रनाथ टैगोर। ओहो हो हो, हमारे गुरुदेव कौन है आपके? रविंद्रनाथ टैगोर। इनके, इनको जो है इनकी गीतांजलि जो इनकी क्या बोलते हैं साहित्य रही है, उसके लिए भारत नहीं पूरे एशिया का पहला जो है इनको क्या बनाया गया था, क्या दिया गया था पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार। अल्फ्रेड नोबल के नाम से, नोबल के, के नाम से जो है आपका, जिसने डायनामाइट की खोज की थी 1901 में जो है उनके नाम से नोबेल पुरस्कार आयोजित किया गया और उसमें जो है आपका रविंद्रनाथ टैगोर को सबसे पहला, एशिया का सबसे पहला जो है आपका नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था उनकी साहित्य की गीतांजलि नाम से, ठीक है। उसके बाद मोहम्मद इकबाल, तरायन, तरान, तराने हिंद लिखा था इन्होंने, ठीक है, मतलब आपका तराना ए हिंद बोलते हैं उसको, जल्दी में मेरा थोड़ा ज़बान कभी कभी फिसल जाता है भाई, ठीक है। तो तराना ए हिंद जो है इसने इन्हें लिखा था मोहम्मद इकबाल ने, इनकी कविताएं पढ़िएगा, बहुत अच्छी तरीके से मतलब व्याख्या की है इन्हें, ठीक है। हिंदी है हम, हिंद, हिंदुस्तान हमारा, ऐसे करके एक है, तो वो आपका सारे जहाँ से अच्छा, ये सब सारी चीज़ें आप, ये सारे जहाँ से अच्छा नहीं, हिंदी है हम हिंदुस्तान हमारा, ऐसे कुछ है, ठीक है। तो मोहम्मद इकबाल का तराना हिंद याद रखिए, कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। आइए, तो इस प्रकार से इसे याद रख सकते हैं। तो बाकी याद रखना, भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी। आगे बढ़े, आओ देखो प्रश्न, इनमें से कौन सा पुरस्कार पुरस्कार केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? ओके, ठीक है। द्रोणाचार्य पुरस्कार, भारत रत्न, कलिंग पुरस्कार, अशोक चक्र। अशोक चक्र जो है सिर्फ और सिर्फ जो है किसको मिला जाता है? रक्षा कर्मी। हमारे आदरणीय सम्माननीय जितने भी जो है आपके हमारे भारत के बॉर्डर में जो है सेवा प्रदान कर रहे हैं और अभी जो है चुने जाएंगे अग्निवीर वीरों के क्या बोलते हैं नाम से, वो सब को जो है क्या मिलेगा? अशोक चक्र मिलेगा, ठीक है। तो आपका अशोक चक्र दिया जाता है किसमें? रक्षा कर्मियों को। अब द्रोणाचार्य पुरस्कार क्या है भाई? तो खेल जगत में खेल का पोर्शन अलग से कराया जाएगा आप लोग को, ये पुरस्कार से संबंधित है। खेल जगत में जो कि जो है आपका मतलब क्या कहना चाहिए, बेस्ट परफॉर्मर होता है उसे जो है आपका, सॉरी बेस्ट परफॉर्मर नहीं, जो कोच होता है उसको मिलता है आपका द्रोणाचार्य पुरस्कार। द्रोणाचार्य पुरस्कार किसके लिए है? स्पेशल जो है आपका किसके लिए है? आपका कोच के लिए। क्लियर। उसके बाद है भारत रत्न, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न, ठीक है, ये याद रखना है। और आपका कलिंग पुरस्कार, तो क-, आ, कलिंग पुरस्कार है आपका विज्ञान से संबंधित है। कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है कलिंग पुरस्कार, तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं, ठीक है। आओ भाई आगे देखें, पुरस्कार से संबंधित डाटा इस प्रकार से है, आप इसे आइए सबको बताता हूँ। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, पुरस्कार का नाम और उद्देश्य। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, अब ये जो है ये परिवर्तित हो गया है, इसका नाम ध्यानचंद हो गया है, तो ध्यानचंद को जो है इसके साथ जो है मिला लीजिएगा, ठीक है। 25 लाख की इसमें राशि दी जाती है। यह पुरस्कार मुख्य रूप से देश के ऐसे महान खिलाड़ी को दी जाता है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी महा-, महारत सिद्ध करके रखा है, ठीक है। तो इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अर्जुन अवार्ड क्या है भाई? तो अर्जुन अवार्ड अर्जुन को मिलेगा, मतलब कि यह पुरस्कार देश के ऐसे खिलाड़ी को प्रदान किया जाता है जिसने जो है आपका 3 वर्षों से अंतर्राष्ट्रीय स्तर लगातार उच्च स्तरीय प्रदर्शन किया है। कितने साल तक के? 3 वर्षों के लिए। फिर उसका द्रोणाचार्य अवार्ड, तो द्रोणाचार्य अवार्ड अभी बताया मैं, खेल गुरु को दिया जाता है, ठीक है। ध्यानचंद को जो है राजीव गांधी का नाम चेंज करके ध्यानचंद रख दिया गया है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, ट्रॉफी कहाँ से आ गया भाई, ये गलत हो गया, गलत डाटा है, ठीक है। चलो बताओ तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किस लिए प्रसिद्ध है? अब राष्ट्रीय देशभक्ति पुरस्कार देखो भाई, ठीक है, परमवीर, परमवीर चक्र, परमवीर चक्र दिया जाता है 26 जनवरी 1950 में स्थापना वर्ष है इसका, याद रखना है। महावीर चक्र, तो इससे रिलेटेड जितने भी करंट है उसे याद रखना अनिवार्य है आप लोग के लिए। करंट वाले पोर्शन में ज़रूर इसको पढ़िएगा, ठीक है। आपको बताने का उद्देश्य है इसके माध्यम से कि ये पोर्शन आप लोगों का बेहतर तरीके से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। राष्ट्रीय देश शांति काल के लिए कौन है? अशोक चक्र अवार्ड होता है, कीर्ति चक्र होता है, शौर्य चक्र होता है, ठीक है। तो इसे याद रखना आप लोगों के लिए अनिवार्य है। ये सारा चीज़ पोर्शन आप current affairs में तुरंत गूगल करेंगे तो मिल जाएगा आप लोग को, इसे याद ज़रूर करिए, क्लियर। आइए आगे बढ़ते हैं, बार बार दोहराइएगा। अब ये क्या है भाई, भारत राष्ट्रीय एक नज़र में देख लो, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं प्रश्न में। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, राष्ट्रीय गान जनगण मन है। राष्ट्रीय गान गाने को कितना समय लगता है, कितना समय लगता है, तुरंत आंसर बताओ, प्रश्न पूछा है पिछली बार परीक्षा में। राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय गीत का भी रेशो है, कितना सेकंड लगता है बताओ, ठीक है। राष्ट्रीय चिन्ह क्या है, अशोक स्तंभ है। राष्ट्रीय पंचांग क्या है, शक संवत, अभी बताया हूँ शक संवत के बारे में। राष्ट्रीय वाक्य क्या है, सत्यमेव जयते।
ठीक है। भारतीय राष्ट्रीयता है हमारी, राष्ट्रीय लिपि देवनागरी लिपि, ठीक है। राष्ट्रीय वंदना क्या है, विजय विश्व तिरंगा प्यारा, ठीक है, मातृभूमि विजय तन मन न्यारा, ऐसे करके पढ़ते हैं ना। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है हमारे, ठीक है। राष्ट्रीय विदेशी नीति क्या है, गुट निरपेक्ष है हमारी। राष्ट्रीय पुरस्कार भारत रत्न है, है ना। राष्ट्रीय सूचना पत्र क्या है, श्वेत पत्र है, याद जरूर रखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के बाकी चीज़ें याद जरूर रखें। राष्ट्रीय खेल से नहीं होगा ना, राष्ट्रीय खेल भाई याद मत रखिएगा। राष्ट्रीय खेल में अभी विवाद चल रहा है, मतलब राष्ट्रीय खेल जो है ना वो अभी निर्धारित नहीं किया गया है। हॉकी हॉकी लगा के नहीं आना, अभी निर्धारित नहीं है अभी, ठीक है। आओ आगे बढ़ते हैं, प्रश्न की ओर चलें, ठीक है, क्लियर है यहाँ से। आओ भाई, नोबल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ बांटे जाते हैं? तो स्वीडन के स्टॉकहोम में नोबल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, ठीक है। अल्फ्रेड नोबल के नाम से 1901 से ये प्रारंभ हुआ है, तो नोबल पुरस्कार से भी प्रश्न याद रखना अनिवार्य है, ठीक। आगे बढ़ें, आओ साथियों, डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? डीजल इंजन का आविष्कार कई बार प्रश्न पूछा गया है, बताओ जल्दी से कौन किया था? डीजल इंजन का आविष्कार किया था रोडोल्फ ने। किसने किया था? रोडोल्फ, ठीक है। डीजल इंजन के गाड़ी में बैठोगे तो रुला डालती है ना, मतलब कि आवाज़ ज़्यादा करती है। अभी नहीं है इलेक्ट्रिक इंजन का समझ में आता है मेरे को, लेकिन जो है पहले के में बैठोगे तो हालत जो है स्थिति खराब हो जाती है, आवाज़ इतना आता है। तो डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? रुडोल्फ, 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 ठीक है, याद रख सकते हैं। आगे बढ़े, अल्फ्रेड नोबल ने किसका आविष्कार किया था? तो याद रखिएगा साथियों, सबसे खतरनाक चीज़ का आविष्कार किया था, डायनामाइट का। डायनामाइट जानते हो ना, ठीक है। दक्षिण क्षेत्र प्रभावित है भाई, है ना। डायनामाइट और कुकर बम, प्रेशर बम, ये सब चीज़ से जो है बहुत सारे रोड वगैरह जो है उड़ा दिए जाते हैं नक्सलियों के द्वारा। तो ये आप लोग का क्षेत्र है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि वो उनकी कुछ डिमांड है और बाकी सब सारी चीज़ है, सरकार की भी अपनी पॉलिसी है, क्षति पहुंचाना गलत बात है, ठीक है। विचार विमर्श से भी सुलह हो सकता है और अलग-अलग मानसिकता है, हम उसमें नहीं जाते। लेकिन याद रखिएगा कि हमारा काम है पढ़ना बेहतर तरीके से और सबके साथ बेहतर आपका क्या करना, स्वभाव करना। क्योंकि छत्तीसगढ़ का अगर बोलोगे कि आदर्श वाक्य क्या है, तो आदर्श वाक्य क्या है, परित्राणायाम साधुनाम, मतलब कि आपका जितने भी आपके अच्छे व्यक्ति हैं, जितने भी लोग हैं, उसका क्या करना है, आपको संरक्षण करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से समझा जा सकता है उसे, ठीक है। मतलब कि संरक्षण करना, सब कोई को अपने समेट के रखना, बेहतर तरीके से आचरण करना, ठीक है। वो मूवी वगैरह में जो है जितने भी पुलिस वाले रहते हैं उन लोग का अच्छा व्यवहार रहता है, लेकिन कई मूवी में जो है दिखाता है कि पुलिस वाले जो है दुर्व्यवहार कर रहे हैं, तो उस प्रकार का दुर्व्यवहार जो है नहीं करिएगा। मतलब मेरा एक वो है, मतलब अपने पद की गरिमा बेहतर तरीके से बनाना और सबके साथ बेहतर अच्छी तरह से विचार करना है भाई, ठीक है। तो आइए देखें, तो अल्फ्रेड नोबल ने क्या किया था, डायनामाइट का आविष्कार किया था। अब यहाँ बात फंसती है कि माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया। तो माइक्रोफोन का आविष्कार याद रखना है साथियों, एडवर्ड्स नाम के, एडवर्ड्स नाम के क्या बोलते हैं आपके वैज्ञानिक थे, उन्होंने जो है आपका माइक्रोफोन का आविष्कार किया था। टाइपराइटर में अपवाद है, बहुत सारे लोगों ने इसे क्या बोलते हैं मिलकर खोजा था, लेकिन याद रखना है साथियों आपका ग्रामाफोन, ग्रामाफोन जो है अल्वा एडिसन, क्या नाम है, Alva Edison, Alva Edison, Alva Edison ने इसका खोज किया था, किसका, ग्रामाफोन का। क्लियर है, आगे बढ़े, आइए। वर्षा की अम्लता इसके द्वारा मापी जाती है, तो याद रखिएगा आपका पीएच मीटर के द्वारा जो है आपका किसका वर्षा की अम्लता को मापा जाता है। आओ दिखाता हूँ पीएच मीटर कैसे रहता है, आओ ले चलते हैं भाई आपको कहाँ, ये हो गया आपका, क्या था आपका पीएच मीटर ना, लिख देते हैं भाई पीएच मीटर, सॉरी ये रहा पीएच मीटर। देखो कैसे रहता है पीएच मीटर, इमेज में दिखाऊं, ये बहुत सारे पीएच मीटर आधुनिक रूप से आ गए हैं, लेकिन जो है पीएच मीटर देखेंगे तो किस प्रकार का होता है, पुराना वाला ये ऐसे है। देखो वर्षा की अम्लता को कैसे नाप रहा है, दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। क्लियर, पीएच मीटर याद रखने के उद्देश्य से वापस आ जाते हैं अपन पीएच मीटर। अब देखो बैरोमीटर क्या है, बैरोमीटर क्या है, वायु दाब इससे क्या बोलते हैं नापा जाता है। क्लियर, तो आपका बैरोमीटर इवान ग्लोरिटा नाम के क्या बोलते हैं वैज्ञानिक थे, उन्होंने खोज की थी। हाइग्रोमीटर क्या है, हाइग्रोमीटर जो है हवा में, हवा होता है ना हवा, उसकी जो है नमी, नमी को मतलब नमी को क्या बोलेंगे भाई आपका आर्द्रता, आर्द्रता को नापने के लिए है ना, Leonidas da Vinci, Leonidas da Vinci ने इसकी खोज की थी हाइग्रोमीटर की। ठीक है, क्या आपका, ओहो मिटाल दो इसको, मिट जा। ठीक है, तो क्या था आपका लियोनाइडस, ठीक है, 300 बीसी में देखे हो ना मूवी में, द विंची, ठीक, बड़ी की मात्रा होगी इसमें, क्षमा चाहेंगे, फोकस कम रहता है इधर से, कुछ भी लिखा जाता है कभी कभी, लिखने में तो ध्यान ही नहीं जाइएगा। हाइग्रोमीटर के किसने किया आपका, लियोनाइडस दा विंची ने। तो इस प्रकार से इसे याद किया जा सकता है। क्लियर है, इतना क्लियर है? तो यहाँ से प्रश्न अगर देखने को मिलेंगे तो छूटना नहीं चाहिए। क्लियर, आओ आगे बढ़ते हैं। पायरोमीटर निम्न निम्नांकित के नापने के लिए प्रयोग लाया जाता है। तो पायरोमीटर जो है ना, याद रखिएगा आपका उच्च तापमान, आओ दिखाता हूँ पायरोमीटर कैसे रहता है।
याद रखिएगा ये बहुत पूछता है प्रश्न ये ना, पायरोमीटर कहाँ है भाई पायरोमीटर, कुछ भी लिख दो पायरोमीटर, ये रहा पायरोमीटर। उच्च ताप को ऐसे करके दिखाते हैं पायरोमीटर। अभी आप लोग का सब कोरोना टेस्ट हो रहा है ना, ये देखो महोदय देख, देख रहे हैं, ठीक है, ये ताप को क्या बोलते हैं जो है नापता है पायरोमीटर। इस प्रकार से जो है इसका आप क्या करते हैं, मतलब उपयोग करते हैं हम, ठीक है। तो ये हो गया पायरोमीटर, ये भी पायरोमीटर है, ठीक है। तो बहुत सारे अभी आधुनिकता आ गई है, मशीनों का बहुत विकास हो रहा है। अब मान के चलो नोकिया क्या चलता था एक समय में आपका ग्यारह सौ, उसमें स्नैक वाला गेम खेलते थे ना। अब क्या है, अब तो भाई वो गेम ही नहीं खेलते हैं कोई, खाली वो फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब है ना, तो उसको क्या करते रहते हैं, रील्स देखते रहते हैं छोटे छोटे समय में, ठीक है। उसी का तो है दरअसल क्या है, ये सब हमारी साइकोलॉजी पे डिपेंड करता है सारी चीज़ें। मतलब क्या है, छोटा रील देखने में कम समय लगता है तो उसको क्या है आदमी बार बार पलटा पलटा के देखते रहता है। और जो व्यक्ति ना जिस हिसाब का मानसिकता का रहता है वैसे ही उसको शो होता है, सब मेज़र करते रहते हैं इन लोग ऊपर से बैठ के, ठीक है। कोई अगर वो गाना सुन रहा है आपका, क्या है भाई, तेरे बिन रह ना सकेंगे हम, कोई भी मतलब अलग अलग भावना में, मतलब थोड़ा अगर राधे मोहन है तो उस प्रकार के गाने चलेंगे उसके में, थोड़ा अगर डेडिकेटेड है तो डेडिकेटेड चीज़ दिखाई देंगे, ठीक है। कोई एथलीट है तो एथलीट वाला उसको स्लाइड चलेगा, तो ये सब देखते रहते। तो वही आधुनिकता से परिवर्तित हो गया है और आपका हाइग्रोमीटर जो है इस प्रकार से दिखता है, सॉरी पायरोमीटर, क्षमा चाहूँगा, पायरोमीटर इस प्रकार से दिखता है, जो कि क्या करता है आपका उच्च ताप को मापने का इसमें आपका उपयोग किया जाता है। तो आओ ले चले भाई वापस आप लोग को प्रश्न की ओर, ठीक है, आगे बढ़े। भूकंप को मापने के लिए क्या करते हैं भाई, सिस्मोग्राफ। महासागर में डूबी हुई वस्तु को स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? टाइटैनिक देखे हो, उसी खोज किए हैं इसी से, ठीक। तो याद रखिएगा सोनार, क्या आपका सोनार, सोनार आपके क्या बोलते हैं यंत्र से किया जाता है। आओ ये कैसे रहता है दिखाता हूँ, कहाँ है भाई, ये रहा सोनार, ठीक है। ये वाला सोनार नहीं है जो महिलाएं जाती हैं वाला नहीं है भाई, ये सोनार अलग है, सोनार मशीन होगा ना, प्राइस नहीं देखना है भैया हमको, सिर्फ सोनार मशीन देखना है कैसे रहता है। कहाँ गए महोदय, देखो भाई ये है सोनार मशीन्स हैं, ये जो दिख रहा है यहाँ कहाँ लगा है, इसमें लगा होगा कहीं ना कहीं आसपास दिख रहा होगा, ठीक है, इसके कहीं ना कहीं लगा होगा ये सोनार मशीन्स। और ये जो है जो भी डूबे रहता है समुद्र में सामान उसको जो है देखने को किया देखने के लिए किया जाता है। अब सोनार रेंज कैसे होता है ये दिखाता हूँ, कहाँ गए जी, ये कैसे दिखता होगा उसमें, ऐसे थोड़ी नहीं कि दिख जा रहा है सीधा आपका, नहीं। ये क्या करता है देखो, ये सोनार मशीन है, कहाँ से दिखाऊं भाई, एकदम आसान चीज़ में ये रहा, ऐसा रेडिएशन रहता है इसमें इस प्रकार से, ठीक है। पहले ये भेजता है आपका तरंग, तरंग आता है और आपका वेव्स आते हैं इसमें, फिर ऑब्जेक्ट में जो है लगता है जाके, फिर ये क्या हो जाता है, रिफ्लेक्ट होके पहुंचता है कि हाँ भाई यहाँ कुछ ना कुछ सामान है। तो इस प्रकार से ये सोनार जो है आपका किस में लगे रहता है, समुद्री यानों में, ठीक है, क्लियर। तो सोनार किसके लिए प्रयोग किया जाता है, समुद्र में डूबा हुआ कोई भी व्यवस्थित वस्तु होगा उसके लिए जो है आपकी स्थिति जानने के लिए सोनार यंत्र का उपयोग किया जाता है। क्लियर, आगे बढ़ें, आओ। तो ये विविधात्मक प्रश्न है जो देखने मिलेगा। निम्न में से किसका उपयोग ऊंचाई नापने के लिए किया जाता है? तो किसका किया जाता है, अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। किसका किया जाता है, अल्टीमीटर का। अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है किसमें, ऊंचाई नापने। आओ देखते हैं अल्टीमीटर कहाँ है भाई, अल्टीमीटर कैसे रहता है दिखाओ भाई साथियों को, कहाँ गए अल्टीमीटर महोदय, ये रहा, ओहो अल्टी, हाँ ये रहा अल्टीमीटर। यहाँ से फोकस कम हो जाता है भाई, देखो कहाँ गया ये, ये रहा अल्टीमीटर। इस प्रकार से ऊंचाई को ये मापता है। देखो, दिख रहा है हंड्रेड फीट, ये देखो, ओहो सॉरी क्षमा चाहूँगा भाई, थोड़ा सा हिल जाता है। ये रहे महोदय, ठीक। देखो दिखा रहा है इसमें क्या क्या दिखा रहा है, इसमें कुछ नहीं दिखा रहा है भाई। कहाँ गया फीट वाला, अभी तो देखा था भाई, ये दी वाला तो खोलना था भाई। देखो क्या है, हंड्रेड फीट कैसे आ रहा है, ये सब सारी चीज़ें। अरे जितना भी पैराग्लाइडिंग वगैरह करते हैं ना, पैराग्लाइडिंग हो गया आपका, उड़ते हैं आसमान से छलांग लगाते हैं, देखते होगे, ठीक है, वही रील्स में है ना। तो ये सब चीज़ का उपयोग करते हैं अल्टीमीटर में। क्यों करते हैं उन लोग उपयोग भाई, समय सही समय में खोलना है उसको, तो पता चल जाता है इतने ऊंचाई में हूँ, तुरंत फिर खोलते हैं पैराशूट को, फिर आराम से नीचे उतरते हैं, ठीक है। पेपर देने के बाद सब जगह घूमने जाना, सब इंस्पेक्टर बनने के बाद, ठीक है। तो अल्टीमीटर क्लियर, आगे बढ़ते हैं। ये भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है, किससे मापी जाती है, सिस्मोग्राफ से, ठीक है। सिस्मोग्राफ भी दिखाऊं, आओ चलो देख ही लेते हैं। कहाँ गए महोदय, ये रहे सिस्मोग्राफ, दिखाओ भाई। इसमें बोलने वाला नहीं आता क्या, कोई बात नहीं।
सिस्मो, ये रहा सिस्मोग्राफ, आओ देखें इसका इमेज। गूगल महोदय सब बता देते हैं। ये देखो सिस्मोग्राफ कैसे रहेगा, ये ऐसे ऐसे इसकी मतलब वो रहती है, तीव्रता को, रेडिएशन को जो है वो मापता है ऊपर नीचे। जैसे वो होता है ना आपका कार्डियो, कार्डियो जानते हो, हार्ट का जो है आपका साइंस वाले पोर्शन पढ़ोगे आपका कार्डियोलॉजी बोलते हैं हार्ट के, मतलब आपके अध्ययन, मतलब जिसे विशेषज्ञ होते हैं हार्ट के, उसको कार्डियोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो उसका जो है चेक किया जाता है, ऐसे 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 करके जाता है। आगे मैं बना के दिखाता हूँ, इसमें पेन नहीं चलता है। आओ, तो ये इस प्रकार से रहता है भाई सिस्मोग्राफर, और ऐसे जो है इसको मेंशन करते जाता है एक एक जगह पे, ठीक है, भूकंप की तीव्रता को। अभी ये कहाँ हुआ भूकंप आया है, कोरिया में हुआ आया है भूकंप। बहुत सारे जो है आपके जितने भी क्रमिक हैं, कर्मी हैं, उन लोग जो है लापता हैं, है ना। तो वहाँ की स्थिति दरअसल उत्तर छत्तीसगढ़ में अभी वर्षा भी नहीं हो रही है, और वर्षा नहीं होने की वजह से क्या हो रहा है आपका, क्या बोलते हैं, वहाँ की खेती जो है लगभग लगभग साठ प्रतिशत खेती जो है प्रभावित हो गए, साठ से अस्सी प्रतिशत खेती, ठीक है, होना चाहिए भाई वर्षा। मध्य छत्तीसगढ़ का भी वही हाल है, नहीं गिर रहा है पानी, बहुत गर्मी और वायरल फीवर बहुत फैला हुआ है। एकदम फिजिकल कर रहे हो, बेहतर तरीके से अच्छे से तैयारी करते रहो, ठीक। आओ, कार्बोरेटर, कार्बोरेटर होता है ना, कार्बोरेटर नहीं होता है, कार्बोरेटर का उपयोग होता है, ठीक है, किसके लिए होता है, इंजन को पेट्रोल की आपूर्ति करता है, ऐसा नहीं है, इंजन को पेट्रोल की आपूर्ति कार्बोरेटर थोड़ी नहीं करता है, पाइप से जो है इंजन, इंजन को पेट्रोल की ज़रूरत ही नहीं होती है, कार्बोरेटर जो है वो आपका इलेक्ट्रिक पैदा करता है और इंजन चलता है। पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करना, हाँ पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करके क्या करता है, विद्युत उत्पन्न करता है। बोर्ड महोदय नाराज हो गए थे, ठीक हो गया है अब बोर्ड महोदय, अब जो है वापस अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। तो पेट्रोल के साथ हवा को क्या करता है आपका, मिश्रित करना इसका कार्य है, ठीक। आओ आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित भारतीय भाषाओं में कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा की उत्पत्ति नहीं है। दरअसल भाषा बहुत प्रकार की है साथियों, हमारे भारत में अगर देखा जाएगा पूरे विश्वव्यापी अगर सबसे ज़्यादा भाषाएं बोली जाती है तो हमारे में, ठीक है, जिसमें कि हमारा छत्तीसगढ़ी भाषा भी एक भाषा है, ठीक है, उसे जो है आपका राजकीय भाषा है हमारा और राष्ट्रीय दर्जा दिलाने के लिए बहुत मेहनत की जा रही है। तो भाषाओं में जो उत्तर का भारत, भारत आओ बना देते हैं नक्शा, ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूज ना हो। तो अभी प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग जो पढ़ेंगे हम वो कुछ इस प्रकार से पढ़ना है। आओ देखते हैं। फिर बोर्ड महोदय हमें परेशान कर रहे हैं, कोई बात नहीं बोर्ड महोदय, याद रखेंगे हम, ठीक। तो देखो आपका ये जो क्षेत्र है ना, कहाँ से कहाँ तक के, ये ऐसा, ये पूरा द्रविड़ भाषा परिवार है। कौन सा है आपका? द्रविड़ भाषा परिवार, ठीक है। कौन सा भाषा परिवार है? द्रविड़ भाषा परिवार, ठीक है। उसके बाद यहाँ भा, भारोपीय भाषा, फिर उसके बाद आपका आसपास यहाँ देखेंगे तो आपका चीनी भाषा परिवार से प्रभावित है वाला क्षेत्र। क्षमा चाहूँगा, आज बोर्ड महोदय बहुत परेशान कर रहे हैं। आइए हम अपने पेन का उपयोग कर लेते हैं आज, ठीक है। तो ये वाला क्षेत्र जो है आपका चीनी भाषा से प्रभावित है, ठीक है। और बहुत सारे पांच प्रकार की भाषाएं हैं, उसे अभी नहीं पढ़ना है, मेंस वाले पोर्शन पढ़ना है। तो याद रखना है दक्षिण भाषा जो द्रविड़ भाषा परिवार है ना, वहाँ से अधिकतर प्रश्न पूछता है। कौन कौन सा आपका, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, है ना, ये सब सारे जितने भी आपके मतलब आपके भाषा हैं वो द्रविड़ भाषा परिवार में आते हैं, लेकिन मराठी नहीं आता है। क्या नहीं आता है? मराठी नहीं आता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती हैं? मैं बताया सबसे ज्यादा भाषा बोली जाती है कहाँ? हमारे राष्ट्र भारत में, ठीक है। हमारे राष्ट्र भारत में जो है आपका क्या बनाए, सबसे ज़्यादा भाषाएं बोली जाती है, तो इसे याद रखना है। क्लियर, भूलना नहीं है भाई, हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा जो है भाषाएं बोली जाती है। क्लियर, आगे बढ़े आइए। फिर उसके बाद है अंग्रेजी भाषा को भारत में शिक्षा का माध्यम के रूप में आरंभ किया गया, किसके द्वारा किया गया? तो याद रखिएगा लॉर्ड मैकाले द्वारा। इसे शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। आधुनिक भारत के समय में इसका इतिहास आप पढ़ेंगे तो अंग्रेजी भाषा को इसने क्या, अंग्रेजी भाषा को क्या किया था आपका माध्यम प्रदान किया था। अंग्रेजी माध्यम में सब जो है क्या करता था, शिक्षा प्रदान करता था, ठीक है। तो इसे याद रखना है। क्लियर, आपका लॉर्ड मैकाले को। क्लियर, आगे बढ़िए आइए। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा कर्नाटक। कर्नाटक राज्य है जो भारत के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में, वहाँ जो है आपका है मैसूर में। कहाँ? मैसूर में है हमारा केंद्रीय भारतीय भाषा आपका संस्थान। क्लियर, केंद्रीय भाषा भारतीय भाषा संस्थान कहाँ है हमारा? आपका मैसूर में। क्लियर, याद रहेगा, याद रखना है ऐसे आपका शोध संस्थानों से प्रश्न सीधा पूछता है। तो भाषा संस्थान कहाँ है आपका? मैसूर में है। क्लियर, आगे बढ़े आइए। भारत की प्राचीन भाषा क्या है भाई? भारत, भारत का प्राचीन इतिहास पढ़े हैं ना, श्रेष्ठ कुलीन है ना, सबसे श्रेष्ठ कौन थे? आर्य थे, ठीक है। वर्ण व्यवस्था का प्रारंभ हुआ उस समय, और हमारे भारत की या पूरे विश्व की सबसे पुराने ग्रंथ ऋग्वेद का जो है संकलन किया गया कब? ऋग्वैदिक काल में। और कौन सी भाषा थी? तो संस्कृत भाषा थी। तो याद रखिएगा कि संस्कृत भाषा जो है सबसे प्राचीन भाषा है। क्लियर, याद रहेगा ना, ठीक है। आइए, कौन सी भाषा देव भाषा है? मैं बताया श्रेष्ठ कुलीन और आपका जो ऋग्वेद के संकलन करता जो है वेद व्यास को कहा जाता है, आपका मतलब वेद व्यास को कहा जाता है, लेकिन आपका कुछ जो है विदुषी कन्याएं भी है, लोपामुद्रा हो गई और अपाला घोषा ऐसे करके बताया जाता है। लेकिन याद रखना है कि संस्कृत भाषा जो है हमारी देव भाषा के अंतर्गत आता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि वेदों को देवों देवों द्वारा जो है रचा गया है, ठीक है। अपुरुषेय कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अपुरुषेय, ठीक है, मतलब किसी पुरुष द्वारा रचा नहीं गया है, ठीक है। आगे बढ़े आइए।
अगला प्रश्न है हमारा, सुमेलित कीजिए सूची एक से सूची दो। अब क्या है प्रश्न? सहनाई बिस्मिल्लाह खान। अच्छा हाँ, ये जो है आपका कौन कौन से वाद्य यंत्र किन किन के द्वारा आपका क्या बोलते हैं मतलब बजाया जाता था, उसे जो है आपका इसमें प्रश्न में दिया गया है। ठीक है, आओ देखो, इससे भी प्रश्न पूछा जाता है। तो सहनाई कौन बजाते थे भाई? तो सहनाई बजाते थे आपका बिस्मिल्लाह खां बनाते बजाते थे, तो ए सही होगा इसका। ठीक है, बोर्ड का उपयोग कम करूंगा तो क्षमा चाहूँगा उसके लिए। तो एक कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है? यहाँ दिखाई दे रहा है और आपका यहाँ दिखाई दे रहा है। ठीक है, स्क्रैच आ जाएगा ना भाई बोर्ड में, तो इसीलिए थोड़ा सा कम उपयोग करूँगा। तो उसके बाद जो है आपका सरोद, सरोद क्या होता है? हाँ, सरोद जो है वो अमजद अली खां, अमजद अली खां जो है बजाते थे। ठीक है, जरूर सर्च करके देखिएगा। ठीक है, तबला, तबला कौन बजाते थे? अल्लाह रखा। तो इधर से आंसर मिल जाएगा भाई, एक का एक है, फिर दो का बी का तीन है, तो तीन तीन यहाँ भी है, फिर आपका सी का टू मिलेगा, तो ये रहा आंसर। बी क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। तो ये याद रखने वाली चीज़ें हैं, तो इसे याद रखना है कि सहनाई बिस्मिल्लाह खां, सरोद जो है अमजद अली खां, तबला कौन अल्लाह रखा बजाते थे। ठीक है, सितार कौन है? रविशंकर जी, रविशंकर जी सितार बजाने में आपका बहुत ही महारत हासिल रखे थे। आगे बढ़े, आइए सुमेलित कीजिए, ये भी वही है। अरे बिरजू महाराज जी वो अब मतलब नहीं रहे इस दुनिया में, अभी वर्तमान में जो है कुछ समय पहले इनका जो है इंतकाल हुआ है, मतलब ये दुनिया में नहीं रहे। तो क्या हो जाएगा जी बिरजू महाराज, बिरजू महाराज किसके लिए प्रसिद्ध है? कथक में, छत्तीसगढ़ में कथक के लिए किसे जाना जाता है? जल्दी बताओ आंसर कमेंट बॉक्स में। तो क्या हो जाएगा? ए का थ्री, ए का थ्री कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है? ए में दिखाई दे रहा है और आपका बी में दिखाई दे रहा है। हरिप्रसाद चौरसिया, हरिप्रसाद चौरसिया जी बांसुरी के लिए प्रसिद्ध है भाई, याद रखना है। ठीक है, भारतीय बहुत ही मतलब मंत्रमुग्ध तरीके से जो है आपका बांसुरी का ये क्या करते थे, आपका बजाते थे। तो ये हो गया बी का हो गया आपका वन, तो क्या हो जाएगा आपका, ये भी सही, ये इसमें भी है और इसमें भी है भाई। देखो आओ, अली अकबर खां, अली अकबर खां क्या बताया आपको, सरोद बजाते थे। ठीक है, जाकिर हुसैन तबला। तो ऐसे जो है आपको याद रखना है। तो क्या हो जाएगा, अली अकबर खां का फोर हो जाएगा, तो फोर है क्या यहाँ? नहीं नहीं यहाँ नहीं है, यहाँ है। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। क्लियर है? ऐसे जो है आपका वाद्य यंत्र बजाने वाले व्यक्तियों से भी जीएस के पोर्शन में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसे याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय शास्त्रीय नृत्य हैं? ओके आओ भाई देखें इसे। भरतनाट्यम, कुचप, कुचिपुड़ी, कुचपुड़ी नहीं, कुचिपुड़ी, कथक। तो भरतनाट्यम कहाँ होता है भाई? तो स्पेशल याद रखना है तमिलनाडु। भरतनाट्यम के अगर पूछ बैठा कि आपका क्या बोलते हैं कौन से प्रसिद्ध कलाकार हैं, तो याद रखना है साथियों रुक्मणी देवी और आपका कृष्णन अय्यर, कृष्ण अय्यर, सॉरी कृष्णन अय्यर नहीं, कृष्ण अय्यर जो है आपके भरतनाट्यम में। कुचिपुड़ी में, कुचिपुड़ी में कौन है? राधा रेड्डी। कौन है? राधा रेड्डी। कुचिपुड़ी में राधा रेड्डी, ये याद रखना है। तो ये तीनों जो है आपके क्या है, हमारे शास्त्रीय नृत्य हैं, तो तीनों हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। कुचिपुड़ी कहाँ होता है? तो कुचिपुड़ी जो है आपका आंध्र प्रदेश में होता है। कथक कहाँ होगा? तो कथक जो होगा स्पेशली उत्तर भारत में होगा। ठीक है, तो इसे याद रखना है। भरत मुनि के जो है आपका भरतनाट्यम संबंधित है, ठीक है, तो ये याद रखना है। तो इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। तो ये जितने तथ्य बता रहा हूँ, बताया मैंने, वो सब याद रखना जरूरी है, ठीक है। आगे बढ़ें, आइए। आंध्र प्रदेश का क्लासिकल नृत्य है, तो क्या है भाई आंध्र प्रदेश का, बताया ना अभी, क्या है? कुचिपुड़ी, ठीक है। ओडिसी कहाँ का है? उड़ीसा का है। कथकली कहाँ का है? कथकली केरल का है। ये बहुत ही आपका मनमोहक डांस होता है, थोड़ा आपका भय प्रधान थोड़ा रहता है। आओ दिखाता हूँ आप लोगों को मैं गूगल महोदय में, ठीक है। कहाँ गए कथकली आपके, कथकली, क थ क ली डांस, क्या है आपका कथकली डांस। देखो भाई कथकली में जो है इस प्रकार से डांस होता है। देखो महोदय कितने जो है आपके तैयार हुए हैं, ठीक है। देखो इस प्रकार से कथकली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं आइए। तो ये कुचिपुड़ी हो गया, कथकली हो गया, ठीक है। मोहिनीअट्टम नृत्य रूप का विकास निम्नलिखित में से किस राज्य में हुआ? तो अभी बताया कहाँ हुआ मोहिनीअट्टम का, केरल में। कहाँ हुआ? केरल में। इस प्रकार से कम उपयोग करूंगा मैं बोर्ड का, है। केरल में सर्वाधिक प्रचलित शास्त्रीय नृत्य है, सर्वाधिक प्रचलित का अगर पूछेगा तो वो रहेगा आपका कथकली, ना कि मोहिनीअट्टम, ठीक है। सब एक जैसे दिखेंगे लोग ना, सब एक जैसे जो है, इसे जो है जितने भी शास्त्रीय नृत्य बता रहा हूँ वो तांडव नृत्य के अंतर्गत आते हैं। शिव जी जो है तांडव करते थे ना भाई, ऐसे करके मैं दिखा नहीं सकता, जरूर देखिएगा। तो आपका <laughs> क्या है, तांडव नृत्य के अंतर्गत आता है ये। लेकिन अगर पूछेगा स्पेसिफिक केरल में कौन सा प्रसिद्ध है, तो है सर्वाधिक प्रसिद्ध, तो आपका है कथकली, ठीक है। कथकली निकल जा रहा है, क्षमा चाहूंगा उसके लिए, कथकली है ना। आगे बढ़ते हैं आइए। भरतनाट्यम नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? भरतनाट्यम बताओ भाई, भरतनाट्यम बताया ना, भरतनाट्यम कहाँ के हैं? भरतनाट्यम जो है आपके तमिलनाडु के हैं। कहाँ के हैं? तमिलनाडु के हैं। तो ये क्वेश्चन का आंसर तमिलनाडु होगा भाई, लिख लेना। बोर्ड महोदय नाराज हो जा रहे हैं आज थोड़ा सा, क्लियर है, टेंशन नहीं लेना है। भरतनाट्यम कहाँ का है? तो तमिलनाडु का है। कहाँ का है भरतनाट्यम? तमिलनाडु का है। कहाँ का है भरतनाट्यम? तमिलनाडु का है, ठीक है। कहाँ का है? तमिलनाडु। भरतनाट्यम कई बार प्रश्न पूछ चुका है, ठीक है। आगे बढ़े। केरल में क्या है? मोहिनीअट्टम हो गया आपका, कथकली हो गया। आंध्र प्रदेश में क्या बताया? कुचिपुड़ी। और केरल में भी याद रख सकते हो, केरल में क्या है आपका? सत्रिया, ठीक है, सत्रिया डांस होता है केरल में, सॉरी आपका असम में सत्रिया होता है, असम में, क्षमा चाहूंगा, असम में जो है आपका सत्रिया होता है। क्लियर, आगे बढ़े आइए। कथक कहाँ का नृत्य है? तो कथक कहाँ का है? कथक स्पेशल जो है आपका उत्तर भारत का नृत्य है, ठीक है। तो डी आंसर होगा इसका, क्लियर। तो उत्तर भारत में कथक होता है। उत्तर भारत में जो आपके विकास हुआ इसका, और आपका मंदिरों और आपका देवशालाओं में जो है आपका इसका बहुत ही मतलब प्रसिद्ध स्थिति रही है, ठीक है। आओ आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? ओके ठीक, सुमेलित है बोल रहा है, ठीक है, देख लेते हैं। भरतनाट्यम, भरतनाट्यम आंध्र प्रदेश कहाँ है? तमिलनाडु है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश है, मध्य प्रदेश नहीं। कथकली केरल है, केरल है, सही है। कथक तमिलनाडु, तो ये सही होगा, सी आंसर सही होगा। कथक कहाँ का है? कथक है उत्तर भारत का, ना कि तमिलनाडु का। तमिलनाडु का क्या है? भरतनाट्यम। आगे बढ़े, ये आप लोगों के लिए प्रश्न है, अभी तक के जितना प्रश्न कराया, और याद रखिएगा जितना भी प्रश्न कराया जा रहा है उसे रिवाइज जरूर करिएगा, क्योंकि जीएस वाला पोर्शन है, ऐसे वन लाइनर फैक्ट सीधा सीधा देखने को मिलते हैं। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा और इस प्रश्न का उत्तर भी आप देखते देखते ज़रूर दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।